बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह लोकसभा चुनाव का रोड मैप तैयार करने में लगे हुए हैं। उन्होंने कहा कि 2019 में देश की जनता को तय करना है कि उन्हें मजबूर सरकार चाहिए या फिर मजबूत सरकार। अगले साल हम 2014 से बड़ी जीत करेंगे, ऐसा अमित शाह ने कहा। साथ ही अमित शाह ने दावा किया कि छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान में पूर्ण बहुमत की सरकार बनेगी। रॉबर्ट वाड्रा के करीबियों के ठिकानों पर ईडी के छापे पर कांग्रेस के आरोपों को सिरे से खारिज करते हुए अमित शाह ने कहा है कि अब समय बदल गया है और अफसर भी समझ चुके हैं कि अब चोरी नहीं चलेगी। एक कार्यक्रम में शिरकत करने पहुंचे अमित शाह ने महागठबंधन का ढकोसला बताते हुए कहा कि आप ही सोचें कि अगर अखिलेश यादव तेलंगाना में, मायावती आंध्र प्रदेश में, ममता बनर्जी मध्य प्रदेश में, चंद्रबाबू नायडू राजस्थान में चुनाव में उतरते हैं तो चुनाव परिणाम पर क्या गुणात्मक प्रभाव पड़ेगा। हालांकि उन्होंने स्वीकार किया कि उत्तर प्रदेश में अगर सपा और बसपा साथ आते हैं तो कुछ समस्या आएगी। शाह ने कहा कि उत्तर प्रदेश में भाजपा का वोट प्रतिशत पहले ही 45 प्रतिशत रहा है। सपा और बसपा का संयुक्त वोट प्रतिशत करीब इक्यावन प्रतिशत होता है। ऐसे में भाजपा को 6 प्रतिशत के अंतर को पाटना है।